Welcome to Nation Info Hub. तो कैसे हैं आप सभी? जैसा कि आप सभी को पता है कि हम हर हफ्ते आपके लिए लेके आते हैं इंडियन लॉ फॉर ऑल या हिंदुस्तान का कानून सबके लिए, और इसी के तहत हमने कॉन्स्टिट्यूशन की इस सीरीज़ को शुरू किया। अभी तक हमने कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 34 तक पढ़ लिया है। अगर आपने हमारा पुराने वीडियोस नहीं देखा है तो हमारे चैनल के playlist Indian law for all visit करके आप देख सकते हैं। उस पर हमने सारे आर्टिकल्स को मेंशन किया है और उसको एक्सप्लेन किया है। आप वहाँ पे आसानी से केस स्टडीज़ के साथ समझ सकते हैं, या आप आई बटन जो ऊपर आता है उस पर क्लिक करके भी हमारे प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। और आज का वीडियो जो है वो है article35. अब article35 क्या है? ये पार्ट 3 ऑफ fundamental rights का जो 12 से 35 तक आता है उसका आखिरी आर्टिकल है। अब article35 में एक बात को साफ-साफ बोल दिया गया है कि जो पार्लियामेंट है उसके पास एक एक्सक्लूसिव पावर है कि वो लॉज बना सके। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडिया जो है एक यूनियन ऑफ स्टेट्स है, मतलब कि यहाँ पर बहुत सारे स्टेट्स हैं और उन स्टेट्स की अपनी एक लेजिस्लेचर है जो अपने हिसाब से रूल्स बनाती है उस स्टेट के रिलेटेड। लेकिन एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है जिसको हम पार्लियामेंट या संसद के तौर पे जानते हैं। अब संसद का जो काम है वो पूरे इंडिया के लिए रूल्स बनाना है, लॉज लेके आना है, लेजिस्लेचर लेके आना है। तो इसी चीज़ को स्पेसिफाई और एक्सक्लूसिव पावर के तौर पे article35 में मेंशन किया गया। article35 में साफ बोला गया कि जो इंडियन पार्लियामेंट है, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके पास एक एक्सक्लूसिव पावर है कि वो रूल्स एंड रेगुलेशन बना सके, और वो किससे रिलेटेड बना सके, जहाँ पे कहीं पे अमेंडमेंट करना हो या किसी पार्ट को डिलीट करना हो उससे से रिलेटेड। और इसमें भी कुछ खास करके आर्टिकल्स को मेंशन किया गया है, जैसे कि article 16 clause 3, article 32 clause 3, article 34 and article 33। इन चीज़ों को मेंशन किया गया है और बताया गया है कि इसमें कुछ भी डिलीशन, मतलब उसमें कुछ भी डिलीट करना हो, हटाना हो या कुछ ऐड करना हो, तो आप एक्सक्लूसिव पावर जो article35 के तहत दिया गया है उसके लिए आप कर सकते हैं। अब पार्लियामेंट को जो एक्सक्लूसिव पावर article35 के तहत दिया गया है और उसमें जिसमें सबसे पहले आर्टिकल के बारे में बात किया गया वो है आर्टिकल 16 क्लॉज 3। अगर अभी तक आपने हमारा वीडियो आर्टिकल 16 को लेकर नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पर या प्लेलिस्ट पर चेक कर सकते हैं, उसमें हमने इन डेप्थ आर्टिकल 16 को बताया है। अभी हम आपको शॉर्ट में बता देते हैं कि इसमें किसी भी कैंडिडेट आर्टिकल 16 क्लॉज 3 का जो है उसमें एक बात बोला गया कि किसी भी कैंडिडेट का जो है वो राइचियसनेस क्या है उसके जॉब के लिए, उसके रेजिडेंस पे रिलेटेड। तो इससे रिलेटेड हमने केस स्टडी के साथ समझाया है आर्टिकल 16 क्लॉज 3 में, जो कि आपको मिल जाएगा हमारे चैनल पे।
दूसरा जो आता है वो आता है article32 क्लॉज 3। ये भी article35 के साथ रीड करने के लिए, समझने के लिए बोला गया है। इसमें जो है वो है कि कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो ऑर्डर पास कर सकता है लोअर कोर्ट्स के लिए, उन सबको बता सकता है कि यहाँ पर किसी ऑफिस में किसी को इन्वॉल्व करना है, किसी को समझाना है, उसको उसकी ड्यूटी के बारे में बताना है, तो वो भी article32 क्लॉज 3 के तहत आता है। और उसके बाद जो है दो चीज़, दो आर्टिकल और है जो कि 33 और 34 हो गया। तो इसके लिए 33 में जो है वो बताया गया है कि कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है आर्म्ड फोर्सेस के ऊपर। और article34 जो है उसमें है कि आर्म फोर्सेस के जो पर्सनस है, जो जॉब कर रहे हैं, जो पीस एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की जिनको बात की गई है, उनके ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है और सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि उनके ऊपर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाया जा सके। और इन सब कुछ आपको समझना है इन डेप्थ, तो आप इसके लिए हमारे चैनल पे जो प्लेलिस्ट है उसमें आप देख सकते हैं article33 और 34 को भी। article35 जो है एक तौर पर सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, सुरक्षा देता है किसको, fundamental rights को। अब fundamental rights जो है वो इंडियन constitution का पार्ट 3 जो कि 12 से 35 तक आता है उसके तहत आता है। और साथ ही साथ fundamental rights को जो चीज़ें हैं जो उसमें है कि कैसे इंसान को डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए on the basis of their caste, creed, sex और रेस और रेसिडेंस और डोमिसाइल, इन सबको लेकर है। साथ ही साथ जो fundamental rights है उसमें आपको आता है right to equality, equality before law, equal protection of law, फिर आ जाता है right to personal liberty, right to freedomofspeech and expression, बहुत सारी चीज़ें हैं। ये सब जो है article35 प्रोटेक्ट करता है। अब article35 जो है एक तौर पर सक्सेसर है जो यूएस में बिल ऑफ राइट्स आया था उसका। यूएस में भी बिल ऑफ राइट्स में उसमें मेंशन किया गया था कि कैसे लोगों को fundamental rights देना है और उनको बचाना है, उनको कैसे स्टेट के ऑपरेशन से बचाना है और स्टेट के ऑपरेशन से बचाने के लिए होना चाहिए कि fundamental rights हो। तो इसी तरह इंडियन constitution में article 12 से लेकर 35 जो है वो साफ-साफ मेंशन करता है fundamental rights को और प्रोटेक्शन की बात करता है इंडियन सिटीजन्स की। जो भी इंडियन सिटीजन्स है, भारतीय नागरिक हैं, उनके पास ये राइट दिया गया है कि उनको fundamental rights के ज़रिए से बचाया जा सके। अब article35 जो है उसके लिए एक बहुत बड़ा सवाल बनता है कि क्या ये सचमुच में कंट्रोवर्शियल है, क्योंकि article35A उसको पढ़ा जाता था article 370 के साथ। अब कुछ समय पहले की बात है, आप सभी को याद होगा कि कैसे इंडियन गवर्नमेंट जो है, जो हमने अभी बात किया था स्टार्टिंग में, कि कैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास एक पावर दी गई एक्सक्लूसिव कि वो कोई भी लॉज बना सकता है जिससे किसी दूसरे स्टेट को कुछ अलग बात हो सके। इसी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट जो है एक अमेंडमेंट एक्ट लेके आई और वो था एब्रोगेशन ऑफ article 370। article 370 जो है वो article35A के साथ पढ़ा जाता है। अब उसी के तहत ये हुआ कि जो जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस था एक स्टेट होने का और उसको अलग राइट्स दी गई थी, वो सब हटा दिया गया क्योंकि आर्टिकल 370 को एब्रोगेट कर दिया गया था। आर्टिकल 370 के साथ और भी हैं, आर्टिकल 370 A B C D E F, क्योंकि ये अलग-अलग स्टेट से रिलेटेड है। वैसे ही नॉर्थ ईस्ट में जो सेवन सिस्टर्स हैं उसमें अलग-अलग स्टेट्स को डिफाइन किया गया है आर्टिकल 370 के साथ, लेकिन उन सबको एक साथ एब्रोगेट नहीं किया गया। सिंपल एक को एब्रोगेट किया गया, वो था आर्टिकल 370 ए जो कि जम्मू कश्मीर से रिलेटेड है, और उसको रीड किया गया आर्टिकल 35 के ए के साथ। तो ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें कंट्रोवर्सी क्रिएट होती है, क्योंकि कुछ वक्त पहले तक जो जम्मू कश्मीर एक अपना स्टेट था, उसको स्पेशल स्टेटस दिया गया था, तो उनके पास ये एक राइट था कि वहाँ पे जो जॉब्स हैं वो रिजर्व कर लें डोमिसाइल लोगों के लिए, मतलब कि जो स्थानीय लोग हैं, जो वहाँ पे रहने वाले लोग हैं, जो कश्मीर के ही हैं, उनके लिए वो था कि वो सिर्फ वहाँ की जो जॉब्स क्रिएट हो रही हैं वो उनके लिए हो। लेकिन अब आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करने के बाद जम्मू कश्मीर का जो स्पेशल स्टेट का स्टेटस था वो ख़त्म कर दिया गया है। तो अब ये ओपन हो गया है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ये पावर है कि वहाँ पे जॉब्स जो क्रिएट हो रही है वहाँ पे किसी और को भी वो चाहे तो एस्टेब्लिश कर सकते हैं, बैठा सकते हैं। तो अब आपको क्या लगता है कि आर्टिकल 35 जो है वो कंट्रोवर्शियल है या नहीं है? आप नीचे कमेंट में लिख के हमें बता सकते हैं। अब आर्टिकल 35 ए को लेके जो दूसरा कंट्रोवर्शियल पॉइंट है वो ये है कि इंडिया जो है एक डाइवर्स कंट्री है, यहाँ पर अलग-अलग तरीके के लोग रहते हैं, और ये कैसे हो सकता है कि एक स्टेट जो है वो वहाँ के लोगों के लिए स्पेशली रेसिडेंट का सर्टिफिकेट दे। और साथ ही साथ आर्टिकल 35 ए जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर जाता है आर्टिकल 14 को। आर्टिकल 14 जो है राइट टू इक्वालिटी है। अब उसमें भी ये बात आती है क्योंकि हर एक स्टेट जो है अपने लिए अलग-अलग रिजर्वेशन रखता है। तो क्या यहाँ पर एक ये है कि दोनों चीज़ एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, क्योंकि आर्टिकल 35 जो है वो भी अपने आप में fundamental rights है और आर्टिकल 14 जो है वो भी एक फंडामेंटल राइट है। आप इस चीज़ के बारे में भी हमें नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं कि आपकी इस पे क्या राय है। यहाँ पर जो बात है वो ये है कि कंट्रोवर्शियल है, दो अलग-अलग आर्टिकल्स हैं। आर्टिकल 14 राइट टू इक्वालिटी की बात करता है, वहीं आर्टिकल 35 जो है वो बात करता है स्पेशल स्टेटस ग्रांट करने का। आर्टिकल 35 जो है वो लास्ट है फंडामेंटल राइट्स में। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट 3 जो कि आर्टिकल 12 से 35 तक आता है, उसमें आर्टिकल 35 लास्ट है और ये एक कंट्रोलिंग पावर देता है लेजिस्लेचर को, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की जो लेजिस्लेचर है, जो संसद है, उसको एक कंट्रोलिंग पावर देता है कि अलग-अलग रूल्स एंड रेगुलेशन बना के लाए, जिससे एक कंट्री में एक यूनिफॉर्म लॉज आ सके और उसके तहत काम किया जा सके। साथ ही साथ आर्टिकल 35 जो है वो प्रोटेक्शन देता है फंडामेंटल राइट्स को।
तो यहाँ पर हमारा ख़त्म होता है article35 और इसी के साथ कंप्लीट हुआ fundamental rights, जो कि आर्टिकल 12 से 35 तक हुआ। अब आगे हम बढ़ेंगे पार्ट 4 ऑफ इंडियन constitution और उसको भी अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे अलग-अलग केस स्टडीज़ के साथ। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो please like, subscribe and share. और आप जितना ज़्यादा इसको शेयर करेंगे और लाइक करेंगे उतनी ज़्यादा हमारी रीच बढ़ेगी और उतने ज़्यादा लोगों तक हम पहुंच सकेंगे। Thank you for watching Nation Info Hub.